आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे आपके लिए December 2022 के एग्ज़ाम्स के लिए एक नया नोटिस इग्नू की तरफ से रिलीज़ किया गया है, उसके बारे में आज की वीडियो में हम बात करेंगे, जिसके ऊपर आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो कि जानना जरूरी है। साथ ही साथ हम बात करने वाले हैं आपके लिए जून 2022 के एग्ज़ाम की अपडेट के बारे में भी। तो आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो आप एक एक करके दोनों अपडेट्स के बारे में बात करते हैं। आज आपके लिए अच्छी खबर है कि आपके लिए जून 2022 का जो एग्ज़ाम रिजल्ट है वो एक बार फिर से अपडेट कर दिया गया है, जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि 12 December 2022 तक का ये अपडेट कर दिया गया है। इसके साथ लेकिन अभी तक जब मैं वीडियो बना रहा हूँ इस समय रीएवोल्यूशन का रिजल्ट और आपका ग्रेड कार्ड अपडेट नहीं किया गया है, उनमें अभी भी आपकी जो लास्ट अपडेट है वो 8 December 2022 ही नज़र आ रही है। आप एक बार अपना जून 2022 का एग्ज़ाम रिजल्ट चेक कर सकते हैं अगर ऐसा कोई सब्जेक्ट है जिसका रिजल्ट आपका अभी तक नहीं आया हो। अभी भी काफ़ी अपडेट्स और आएंगी, इसलिए अगर आपका इस अपडेट में भी रिजल्ट नहीं आता है तो आप नेक्स्ट अपडेट का इंतज़ार कीजिए, जो कि नॉर्मली 48 आवर्स में आपको नेक्स्ट अपडेट देखने को मिल जाती है। अब बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट। उन्होंने December 2022 के जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए प्रैक्टिकल एग्जाम की डेट शीट भी जारी कर दी है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। कुछ सब्जेक्ट ऐसे भी होंगे जो कि प्रैक्टिकल्स होते हैं उनमें, लेकिन उनका जो सब्जेक्ट है वो यहाँ पर कोर्स कोड जो है वो यहाँ पर नहीं दिया हुआ है। लेकिन आपको मैं ये चीज़ बताना चाहता हूँ जो कि मैंने आपको कुछ महीने पहले भी बताई थी कि आपका जब थ्योरी एग्ज़ाम ख़त्म होता है, अगर मान लीजिए कि आपका थ्योरी एग्ज़ाम ख़त्म होता है 10 जनवरी से, तो आप मान के चलिए कि आपका अगले बिल्कुल नेक्स्ट वीक से ही आपके जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम्स है वो शुरू हो जाते हैं। आपके चाहे बीएससी के प्रैक्टिकल्स हो, चाहे एमसीए के प्रैक्टिकल्स हो, बीसीए के प्रैक्टिकल्स हो, या बीएससी जनरल के प्रैक्टिकल्स हो, या फिर आपके किसी भी और सब्जेक्ट के प्रैक्टिकल्स जो है वो तुरंत बाद शुरू हो जाते हैं जैसे ही आपके थ्योरी एग्जाम जो है वो कंप्लीट होते हैं। और मैं आपको बता दूं कि जब से ये पेंडेमिक शुरू हुआ है उसके बाद से आपका जो प्रैक्टिकल्स की डेट्स है वो अब आपको आसानी से नहीं मिलती। उसमें भी जो प्रेफरेंस है वो पहले उन स्टूडेंट्स को मिलती है जिनके काफ़ी साल आ, पहले उन्होंने एडमिशन लिया था, यानी कि ओल्ड स्टूडेंट है, या फिर ऐसे स्टूडेंट जिनका कोर्स जो है वो कंप्लीट होने वाला है और सिर्फ प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल्स रह गए हैं। तो इसलिए जब भी आपको मौका मिले, जैसा भी आपको मौका मिले और जब भी आपका जो एग्ज़ाम का जो स्टडी सेंटर है वो आपका प्रैक्टिकल का शेड्यूल रिलीज़ करे, आप उसको देने के लिए तुरंत पहुंच जाए और उनके मौके को बिल्कुल भी मत मिस कीजिए। आपको पता कैसे चलेगा कि आपका प्रैक्टिकल्स कब होने वाला है? तो आपका जो प्रैक्टिकल्स होते हैं वो आपको इग्नू की मेन वेबसाइट पर उसका शेड्यूल देखने को बहुत ही कम मिलता है, जबकि आपको जो अपना प्रैक्टिकल्स की डेट्स हैं वो आपको या तो आपके रीजनल सेंटर की वेबसाइट पर मिलेंगी, या फिर अगर आपका जो स्टडी सेंटर है उसका कोई फेसबुक पेज है, या फिर उसका कोई आपका टेलीग्राम का चैनल है या फिर उसका कोई आपका आ, किसी भी तरीके का कोई और माध्यम है जिसके ज़रिए वो आपको जानकारी देता हो। क्योंकि आपके जो प्रैक्टिकल्स होते हैं, जितने भी बीएससी के प्रैक्टिकल्स हैं, बीएससी जनरल के प्रैक्टिकल्स हैं, ये जितने भी प्रैक्टिकल्स हैं आपके, वो ज़्यादातर आपका स्टडी सेंटर कंडक्ट करवाता है या फिर आपका रीजनल सेंटर कंडक्ट करवाता है। तो ये जो पूरा का पूरा प्रैक्टिकल सिस्टम होता है वो आपका रीजनल सेंटर के अंदर में आता है, इसलिए आपको जो भी जानकारी चाहिए होती है प्रैक्टिकल के रिलेटेड वो आपको रीजनल सेंटर या अपने स्टडी सेंटर के जरिए मिलती है। प्रैक्टिकल का जब भी आपका शेड्यूल है आप उसको बिल्कुल भी मिस मत कीजिए, क्योंकि अगर आपने मिस किया तो आपको छः से आठ महीने का और इंतज़ार करना पड़ सकता है। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिए।